Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी प्रीवियस वीडियो को कंटिन्यू करने वाले हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था कि हमारे RBI के कितने काम होते हैं, तो तीन काम हमने पढ़ लिए थे RBI के, यानी कि फंक्शंस पढ़ लिए थे तीन। आज की इस वीडियो में हम फोर्थ फंक्शन पढ़ने वाले हैं RBI का, जो कि मेन फंक्शन माना जाता है, जिसमें आता है guys controller of money supply and credit, यानी कि हमारी इकॉनमी में RBI जो कि एक अकेला बैंक है जो हमारी इकॉनमी को चलाता है गाइस, वो बैंक किस तरीके से काम करता है कि कितनी मनी सप्लाई हमारी इकॉनमी में होगी, यानी कि कितने नोट आएंगे लोगों के पास और कितने उनसे ले सकता है वो, तो सारा कंट्रोल कौन करके चलता है, RBI. और इवन उधार कंट्री में जनरेट करना है नहीं करना, ये भी RBI डिसाइड करता है। कैसे? तो गाइस देखो ये तरीके हैं। सबसे पहला होता है guys repo rate. Repo rate वो रेट होता है जिस पर RBI कमर्शियल बैंक को लोन देता है। तो अगर RBI अगर एक बैंक है गाइस और वो कमर्शियल बैंक, यानी कि अगर सपोज करो एक्सिस बैंक को जो लोन देगा उस पर जो रेट चार्ज किया जाता है उसको हम रेपो रेट कहते हैं। बट ये शॉर्ट टर्म नीड्स के लिए, यानी कि अगर हमारा एक्सिस बैंक इसके पास उधार पैसे मांगने गया लेकिन थोड़े समय के लिए, तो उसे हम रेपो रेट कहेंगे, यानी कि इस रेट को हम रेपो रेट कहेंगे। So repo rate is the rate at which central bank of the country lends money to commercial bank to meet their short term needs. कौन सी नीड्स? शॉर्ट टर्म नीड्स के लिए, तो रेपो रेट। अब गाइज ये लॉजिक क्या होता है, अगर एक्सिस बैंक को टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट पर लोन मिलता है तो एक्सिस बैंक आगे जब हम पब्लिक को लोन देगा तो वो ऑफकोर्स टेन परसेंट से ज़्यादा ट्वेल्व परसेंट फिफ्टीन परसेंट पर देगा, तो ज़्यादा इंटरेस्ट रेट होगा तो लोग लोन कम लेंगे। वहीं अगर इंटरेस्ट रेट सस्ता होगा तो ये भी अपना इंटरेस्ट रेट छः की जगह आठ चार्ज करेगा, तो लोग ज़्यादा लोन लेंगे। तो इस तरीके से थोड़ा सा मैनेज किया जाता है क्या मनी सप्लाई को, क्या इंटरेस्ट रेट मैनेज करता है, ठीक है। तो ये तो हम आगे अच्छे तरीके से डीपली पढ़ेंगे। सो गाइज रेपो रेट ये इंटरेस्ट रेट होता है basically by which central bank of a country lends the money to the commercial bank for short term needs. यही अगर गाइज लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए हो जाए, यानी कि तीन साल पाँच साल दस साल के लोन के लिए, तो हम उसे बैंक रेट कहते हैं। यानी कि पूरी डेफिनेशन सेम रहेगी, बस शॉर्ट टर्म नीड्स की जगह क्या आ जाएगा, लॉन्ग टर्म नीड आ जाएगा, तो उस रेट को बैंक रेट कहते हैं। यानी कि नाम बदल जाता है गाइस। अभी इस रेट को अगर आपने मेरे से लोन सिर्फ एक या दो महीने के लिए लिया तो उसे रेपो रेट कहेंगे, लेकिन अगर कमर्शियल बैंक ने यही लोन दो साल, पाँच साल, दस साल के लिए ले लिया तो उसे बैंक रेट कहेंगे और बैंक रेट को हम डिस्काउंट रेट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सो दोनों की डेफिनेशन सेम है बट एम अलग है। ये शॉर्ट टर्म नीड्स के लिए, ये लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए। थर्ड होता है गाइस ओपन मार्केट ऑपरेशन, जिसे ओएमओ कहते हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है, जिसमें buying and selling of securities by the central bank from और टू दी पब्लिक और अ कमर्शियल बैंक, यानी कि हमारा RBI काम करता है। RBI क्या काम करता है गाइस, मार्केट में आके सिक्योरिटीज़ को सेल करता है, बॉन्ड्स वगैरह हो सकते हैं उनको सेल करता है और परचेज करता है। अब इसका क्या मेन मकसद होता है गाइस, देखो अगर वो मार्केट में आकर हमें चीज़ें बेच रहा है, कमर्शियल बैंक को बोल रहा है ये सिक्योरिटीज़ खरीदो, तो कमर्शियल बैंक का पैसा RBI के पास आ जाता है, तो मन, जो मनी सप्लाई इकॉनमी में वो कम हो जाती है क्योंकि बैंकों का पैसा RBI के पास आ गया। अब जब उसको, जैसे कोविड के केस में क्या था कि मनी सप्लाई रुक सा गया था क्योंकि लोग डील ही नहीं कर रहे थे, बिजनेस ठप पड़े थे, काम रोजगार धंधा नहीं चल रहा था, इनकम नहीं हो रही थी, तो ऐसे में आके RBI क्या करेगा, अपनी सिक्योरिटीज़ को बाहर से खरीदेगा, यानी कि खरीदेगा तो पैसा जनरेट होगा कमर्शियल बैंक के पास। कमर्शियल बैंक से अगर खरीदेगा सिक्योरिटीज़ या पब्लिक से सिक्योरिटीज़ खरीदेगा तो लोगों के पास पैसा आएगा, तो इकॉनमी में मनी सप्लाई बढ़ेगी। तो ये इकॉनमी के डिसीजन पर डिपेंड करता है कि ये आकर बेचेगा या खरीदेगा। अगर इसे लगता है कि भाई मुझे इकॉनमी में बहुत पैसा है और उसे खींचना है तो ये आकर बेचता है ताकि लोगों का पैसा इसके पास आ जाए। और अगर इसे लगता है कि इकॉनमी में पैसा बहुत कम है तो ये आकर सिक्योरिटीज़ खरीदने लग जाता है और पैसा खरीदने के रूप में लोगों को और पब्लिक को देता है ताकि इकॉनमी में पैसा जनरेट हो जाता है। तो ये होता है गाइस ओपन मार्केट ऑपरेशन, जिसमें सिक्योरिटीज़ की बाइंग एंड सेलिंग करी जाती है, ठीक है, चाहे पब्लिक हो या कमर्शियल बैंक के साथ। और कौन करता है, RBI करता है। फोर्थ होता है गाइस हमारा लीगल रिजर्व रेशियो, जो कि मेन माना जाता है गाइस। इसमें दो रेशियो आते हैं, एक होता है कैश रिजर्व रेशियो और एक होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। अब मैं आपको बताती हूँ, लाइक कमर्शियल बैंक में आप मान लो एक्सिस बैंक को ही, अगर एक्सिस बैंक के पास आकर पैसा जमा होता है सपोज दस हज़ार रुपये, ठीक है, तो इस दस हज़ार में से इट इज कंपल्सरी, कंपल्सरी है कि एक्सिस बैंक को कुछ अमाउंट RBI के पास डिपॉजिट करना होगा एज अ सिक्योरिटी, जिसे हम क्या बोलते हैं, कैश रिजर्व रेशियो। तो लाइक टेन थाउजेंड का मान लो टेन परसेंट, टेन परसेंट कितना होगा, थाउजेंड रुपीज़ RBI के पास चला जाता है। अब बचे नौ हज़ार, ठीक है, इसके पास बचेंगे सिर्फ नौ हज़ार। अब इस नौ हज़ार में से भी इसे कुछ परसेंटेज अपने पास रखनी होती है as a statutory liquidity ratio. Statutory का मतलब होता है गाइस विधान, यानी कि लीगल तौर पर अपनी लिक्विडिटी, यानी कि कंपनी या बैंक कभी रुके नहीं, चलता रहे। कल को अगर कोई उधार मांगने आ जाए तो उसके पास ये ना हो कि भैया मेरे पास तो पैसे नहीं है, मैं तो सब उधार पे दे चुका हूँ। तो ऐसा कमर्शियल बैंक नहीं कर सकते, इसलिए उन्हें कुछ पैसा अपने पास रख के जोड़ कर चलना होता है ताकि बाकी वो उधार पर दे सके। तो उन्हें दस हज़ार का टेन परसेंट ही मानो हज़ार रुपये अपने पास रखना होता है as a statutory liquidity ratio. तो कुछ पैसा कमर्शियल बैंक अपने पास रखते हैं, उसे हम स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो कहते हैं, और कुछ पैसा डिपॉजिट का वो RBI के पास जमा कराते हैं, जिसे हम कैश रिजर्व रेशो कहते हैं, और दोनों ही इंपॉर्टेंट होते हैं, दोनों ही कंपलसरी होते हैं। अब इसके पास 9000 की जगह बचेंगे 8000, जो कि ये उधार पर लोगों को दे सकता है। उधार पर तभी पैसा दे सकते हैं गाइस जब आप ये और ये दोनों पैसा अपने पास जोड़कर चलोगे, तभी कोई कमर्शियल बैंक आगे उधार दे सकता है। तो उसे अपनी डिपॉजिट में से एसएलआर भी निकालना है, कैश रिजर्व रेशो भी निकालना है। तो कैश रिजर्व रेशो कौन सा रेशो होता है जो कमर्शियल बैंक किसके पास जमा कराते हैं, RBI के पास, और स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो क्या होता है जो कमर्शियल बैंक अपने पास रखते हैं, keep themselves for a security purpose for maintaining the liquidity. इसके बाद होता है गाइस मार्जिन रिक्वायरमेंट, जो कि बहुत आसान है गाइस। मार्जिन रिक्वायरमेंट होता क्या है, आप लोन लेने जाते हो जब एक बैंक के पास, और बैंक के पास हमेशा देखो बैंक कभी भी लोन देता है तो सिक्योरिटी के अगेंस्ट देता है, राइट, ठीक है। आप बैंक के पास लोन लेने गए और आपने अपने एक लाख रुपए के ज्वेलरी, एक लाख रुपए की ज्वेलरी रखवाई, ठीक है। अब आप वन लाख की ज्वेलरी रखवाते हो एज अ सिक्योरिटी, ठीक है, और बैंक आपको लोन देता है सिर्फ पचास हज़ार का। तो क्या ये बेनिफिशियल सौदा है? भाई हमारे से तो आप एक लाख का सामान रखवा रहे हो और हमें लोन दे रहे हो सिर्फ पचास हज़ार का। तो ऐसे में जो भी बंदा होता है जो लोन लेने जाता है वो थोड़ा सा उदास हो जाता है कि भैया मुझे ये तो मेरे साथ ना इंसाफ़ी हो रही है, मेरे से आप एक लाख का सामान लेके सिर्फ पचास हज़ार का लोन दे रहे हो। तो गाइस जो ये डिफरेंस है इसे हम कहते हैं मार्जिन रिक्वायरमेंट। जब हमारे हमारे RBI को लगता है कि लोन को रोकना है तो वो इस मार्जिन को बढ़ा कर रखता है। जब उसको लगता है कि इकॉनमी में पैसा नहीं है, लोगों को उधार बढ़ावा देना चाहिए, लोग उधार लें, तो वो इस पचास हज़ार को कन्वर्ट कर देगा नब्बे हज़ार में। तो लोग इजीली लोन ले लेंगे कि चलो एक लाख की अगर हमारा सामान रखा है तो नब्बे हज़ार का तो लोन मिल रहा है, सिर्फ दस हज़ार ही तो सिक्योरिटी है। तो ये होता है गाइस मार्जिन रिक्वायरमेंट। तो ये डिपेंड करता है कि अगर इकॉनमी में पैसा आ, मतलब हमें लोन को बढ़ाना है, RBI को लगता है लोन बढ़े, लोगों के पास पैसा है, तो वो इस मार्जिन को बहुत बढ़ा के रखेगा, ठीक है। लोन कम अमाउंट का देगा और सिक्योरिटी ज़्यादा अमाउंट की रखवाएगा ताकि लोग लोन ना ले सकें। और जब उसको लगता है कि लोन को हमें कम कर, ज़्यादा करना है कि भाई लोग लोन ले ले ले, तो वो क्या करेगा, इसको मार्जिन को एक लाख और नब्बे हज़ार के बीच सिर्फ दस हज़ार का डिफरेंस रखेगा ताकि लोग लोन ले लें। तो गाइज़ ये काम होते हैं जो RBI करता है, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, और अगर समझ आया गाइस तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना कि भाई पसंद आई है या नहीं आई। और येस, आप अपने डाउट मेरे से youtube पर और इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey पूछ सकते हैं।